नमस्कार दोस्तों। सो फ्रेंड्स, एक बार फिर से STAFF NURSE की पोस्ट के लिए वैकेंसीज यहाँ पे रिलीज़ कर दी गई। जो भी कैंडिडेट्स BSc nursing वाले हैं, जो भी कैंडिडेट्स GNM डिप्लोमा वाले हैं, बिल्कुल आप लोग इन वैकेंसी को APPLY कर पाएंगे। कुल मिला के इसमें STAFF NURSE के 22 पद इसमें यहाँ पे शामिल कर लिए गए। और भी दोस्तों इसमें अदर पोस्ट यहाँ पे शामिल की गई। इसमें मेडिकल ऑफिसर की पोस्ट है, STAFF NURSE की तो यहाँ पे इसमें यहाँ पे पोस्ट रहेगी ही रहेगी। इसके साथ साथ यहाँ पे जो है कम्युनिटी हेल्थ असिस्टेंट ये पद भी इसमें यहाँ पे शामिल कर लिया गया। और भी अदर पोस्ट भी इसमें यहाँ पे रहने वाली है। इसके लिए आपको एप्लीकेशन फॉर्म आपको यहाँ पे दे दिया गया है। एप्लीकेशन फॉर्म के साथ आप लोगों को डॉक्यूमेंट्स आपको यहाँ पे सेंड करने होंगे। बताना चाहता हूँ जो भी आपका क्वालिफिकेशन है आपकी सिलेक्शन उसी आधार पे किया जाएगा। तो जो भी BSc nursing में आप लोगों ने मार्क्स ऑब्टेन किए हैं या फिर आप लोगों ने GNM के डिप्लोमा में आप लोगों ने मार्क्स ऑब्टेन किए, उसी आधार पे आप लोगों की मेरिट लिस्ट यहाँ पे बनेगी। कोई भी इसमें आप पे interview आपका कंडक्ट नहीं कराया जाएगा, कोई भी इसमें आपका एग्ज़ाम कंडक्ट नहीं कराया जाएगा। मात्र सिर्फ आप लोगों को यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म आपको फिल करना होगा। सबसे पहले ये जानें, ये जो वैकेंसी यहाँ पे जो, अ, रिलीज़ की गई, हेडिंग पढ़ सकते हैं, लिखा हुआ है department of health and family welfare, office of the chief medical officer of health, Darjeeling. तो दोस्तों गवर्नमेंट ऑफ वेस्ट बंगाल, तो वेस्ट बंगाल, पश्चिम बंगाल, दार्जिलिंग, सिलीगुड़ी, इनकी तरफ से ये रिक्रूटमेंट यहाँ पे आ चुका है। कुछ ही समय पहले ये इन्फॉर्मेशन ऑफिशियली आपको वेबसाइट पे प्रोवाइड कराई गई। इसके लिए आपको जो है नोटिफिकेशन आपको यहाँ पे दे दिया गया है। नीचे मैं आप लोगों को यहाँ पे ले चलता हूँ, तो यहाँ पे देखिए टेबल में आपको जानकारी यहाँ पे मिल जाएगी। तो देख सकते हैं ये सेकंड नंबर की इन्फॉर्मेशन है। यहाँ पे STAFF NURSE की पोस्ट यहाँ पे रहेगी। कुल मिला के इसमें 22 पद हैं, सभी कैटेगरीज को मिला के 22 पद इसमें रहेंगे। पच्चीस हज़ार रुपये आपको इसमें सैलरी मिलेगी। 40 साल उम्र यहाँ पे रखी गई। GNM डिप्लोमा यदि आप लोग हैं, बिल्कुल आप लोग जो है इस वैकेंसी को APPLY कर सकते हैं। और BSc nursing भी है तो भी बिल्कुल आप लोग यहाँ पे आवेदन कर पाएंगे। तो यहाँ पे देखिए लिखा है GNM और यहाँ पे लिखा है BSc nursing, तो दोनों कैंडिडेट्स इसमें APPLY करें। और वेस्ट बंगाल नर्सिंग काउंसिल में आप लोगों को रजिस्ट्रेशन ये आपके पास यहाँ पे होना चाहिए और लोकल लैंग्वेज का भी ज्ञान आपको यहाँ पे होना चाहिए। इसमें देखिए सिलेक्शन का क्राइटेरिया बता दिया गया। कोई भी इसमें पीजी डिग्री के नंबर नहीं है, कोई भी इसमें आप देखिए अदर यहाँ पे क्वालिफिकेशन, कंप्यूटर टेस्ट, ना ही एक्सपीरियंस, किसी के भी नंबर नहीं है। 100% जो भी आपकी मेरिट लिस्ट है आप लोगों की क्वालिफाइंग यहाँ पे रहने वाली है। आपकी क्वालिफिकेशन से ही आपकी यहाँ पे, अ, मेरिट लिस्ट स्कोरिंग यहाँ पे की जाएगी। इसके बाद देखिए नाइन्थ नंबर की पोस्ट भी है, नीचे मैं आप लोगों को यहाँ पे ले चलता हूँ।
तो देखिए नाइन्थ नंबर की ये पोस्ट है, ये भी STAFF NURSE की है, एन यू एच एम के अंतर्गत ये पोस्ट है, छः पद है। और यहाँ पे क्वालिफिकेशन GNM डिप्लोमा और Bsc nursing, ये सभी कैंडिडेट्स APPLY कर सकते हैं। वेस्ट बंगाल नर्सिंग काउंसिल में आप लोग रजिस्टर्ड भी हो और लोकल लैंग्वेज का भी ज्ञान आपको होना चाहिए। पच्चीस हज़ार रुपये इसमें आपको सैलरी मिलेगी। इसमें भी देखिए कोई भी आपसे interview नहीं लिया जाएगा। हंड्रेड मार्क्स में से ही आप लोगों की यहाँ पे क्वालिफिकेशन यहाँ पे इसी के तौर पे आपकी मेरिट लिस्ट बनेगी। यही यहाँ पे स्कोरिंग का सिस्टम यहाँ पे रहेगा। तो एग्ज़ाम आपका यहाँ पे नहीं लिया जाने वाला है, ना ही interview आपका यहाँ पे कंडक्ट कराया जाएगा। सिर्फ आपकी योग्यता के आधार पे ही आप लोगों की यहाँ पे मेरिट लिस्ट यहाँ पे बनने वाली है। बाकी इसमें और भी यहाँ पे पोस्ट है, तो इसमें ए एन एम कैंडिडेट्स भी APPLY कर सकते हैं। कम्युनिटी हेल्थ असिस्टेंट, तो इसमें ए एन एम डिप्लोमा जो कोर्स कैंडिडेट है और वेस्ट बंगाल नर्सिंग काउंसिल में रजिस्ट्रेशन है और G N M diploma candidates West Bengal nursing council में रजिस्ट्रेशन के साथ आप लोग कम्युनिटी हेल्थ असिस्टेंट की पोस्ट के लिए भी आप लोग APPLY कर सकते हैं। और भी इसमें अन्य पद शामिल कर लिए गए हैं, जैसे कि देखिए मेडिकल ऑफिसर की पोस्ट है, तो इसमें एम बी बी एस क्वालिफिकेशन वाले कैंडिडेट्स APPLY करें। इक्कीस पद इसमें शामिल कर लिए गए। इसमें एग्जाम जो है कंडक्ट आप लोगों का यहाँ पे कराया जाएगा, लेकिन STAFF NURSE में यहाँ पे कोई भी एग्जाम नहीं है, सिंपल आपको जो है मात्र APPLY करना है। बात करते हैं APPLY किस तरीके से करना है, लास्ट डेट क्या रहेगी। तो नीचे की तरफ देखिए ये आपको एप्लीकेशन फॉर्म का ये फॉर्मेट आपको दे दिया गया। ये एप्लीकेशन फॉर्म आप लोग यहाँ पे फिल कर दें। सारी जानकारी इसमें आप लोगों को अपनी यहाँ पे प्रोवाइड करानी होगी। और यहाँ पे ये आपको देखिए लिस्ट दे दी गई है डॉक्यूमेंट्स की। ये सारी लिस्ट जो है आपको फोटोकॉपी का सेट सेल्फ अटेस्ट करके ये आपको यहाँ पे भेजना होगा। कहाँ भेजना है और भेजने की लास्ट डेट क्या है ये मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। तो यहाँ देख सकते हैं एड्रेस आपको दे दिया गया है, at the office of chief medical officer of health, ये पूरा पता आपको यहाँ पे दे दिया गया है और ये पूरा पिन कोड आपको दिया जा रहा है। आपका एप्लीकेशन फॉर्म और आपके डॉक्यूमेंट्स सेल्फ अटेस्ट करके आपको इस पते पर भेज देना है। और देखिए 24 फरवरी 2023 ये APPLY करने की लास्ट डेट रहने वाली है। तो ये इन्फॉर्मेशन आपको मैंने यहाँ पे प्रोवाइड यहाँ पे करा दी। ज़्यादा बड़ा अपडेट मैंने यहाँ पे कवर नहीं किया और बाकी सारी इन्फॉर्मेशन आप चाहें तो ऑफिशियल वेबसाइट के माध्यम से भी प्राप्त कर सकते हैं। यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। ये अपडेट कैसा लगा चाहे तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, आगे की वैकेंसी की इन्फॉर्मेशन मिलती रहेगी। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Thank you so much.